नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं gorakhpur लोकसभा सीट के बारे में। जैसा कि आपको पता है कि 2024 का लोकसभा चुनाव नज़दीक आ चुका है, वैसे ही सभी पार्टियों ने अपनी तैयारियां जोरों पर कर दी हैं। समाजवादी पार्टी ने अपने प्रत्याशियों की पहली लिस्ट का ऐलान कर दिया है। 16 उम्मीदवारों को टिकट दिया गया है। तो वहीं गोरखपुर लोकसभा सीट से समाजवादी पार्टी ने अभिनेत्री kajal nishad को मैदान में उतारा है। gorakhpur लोकसभा सीट बीजेपी का गढ़ मानी जाती है। यहां पर बीजेपी से लगातार सांसद रहे हैं। 2019 के लोकसभा चुनाव में इस सीट पर रवि किशन ने धमाकेदार जीत हासिल की और वर्तमान में वो गोरखपुर से सांसद हैं। उन्नीस सौ नवासी से 2014 तक इस सीट पर भाजपा का विजय रथ लगातार दौड़ता आ रहा है। 2018 के उपचुनाव में इस सीट पर पहली बार समाजवादी पार्टी ने जीत हासिल की थी। 2017 में योगी आदित्यनाथ उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बन गए और ये सीट खाली हो गई, क्योंकि योगी आदित्यनाथ गोरखपुर लोकसभा से सांसद थे, तो उन्हें ये सीट छोड़नी पड़ी क्योंकि उन्हें उत्तर प्रदेश का सीएम बनाया गया। तो फिर उसके बाद 2018 में इस सीट पर उपचुनाव हुआ, जिसमें समाजवादी पार्टी ने इस सीट पर पहली बार जीत दर्ज की और भाजपा के इस गढ़ को हिलाकर रख दिया। उसके बाद भारतीय जनता पार्टी ने 2019 के लोकसभा चुनाव में अभिनेता रवि किशन को यहां से टिकट दिया और वो 3 लाख से भी अधिक वोटों से इस सीट से जीत गए। आइए जानते हैं क्या रहा है इस सीट का पुराना इतिहास। इस सीट पर पहली बार उन्नीस सौ इक्यावन और बावन में चुनाव हुआ। कांग्रेस की टिकट से लड़ रहे सिंहासन इस सीट से पहली बार सांसद बने। उन्नीस सौ नवासी से 2018 तक इस सीट पर गोरक्षपीठ और बीजेपी का कब्जा रहा। गोरक्ष पीठाधीश्वर के उत्तराधिकारी के रूप में योगी आदित्यनाथ उन्नीस सौ अट्ठानवे से 2014 तक इस सीट से सांसद चुने गए। हालांकि 2017 में योगी आदित्यनाथ यूपी के मुख्यमंत्री बन गए और ये सीट खाली हो गई। उसके बाद में इस सीट पर उपचुनाव हुआ, जहां पर समाजवादी पार्टी ने भाजपा के इस किले को ढह दिया। और उसके बाद 2019 के लोकसभा चुनाव में यहां से रवि किशन भाजपा के टिकट पर जीते और वो सांसद बन गए, क्योंकि वो एक अभिनेता थे और उनका ग्लैमर था। उनके ग्लैमर के चलते गोरखपुर की सीट भाजपा ने 2019 के लोकसभा चुनाव में एक बार फिर जीत ली। अगर दोस्तों हम गोरखपुर लोकसभा सीट के जाति समीकरण की बात करें तो इस सीट पर ब्राह्मण और ठाकुर मतदाता अधिक संख्या में हैं। वहीं जो दलित और ओबीसी वोटर है वो भी बाहुल्य संख्या में हैं। तो वहीं आपको बता दें कि gorakhpur loksabha seat पर 4 लाख से भी अधिक निषाद समाज का वोट है। इसलिए 2024 का लोकसभा चुनाव बहुत मायने रखता है। इसी को देखते हुए समाजवादी पार्टी ने 2024 की लोकसभा टिकट यानी कि gorakhpur से kajal nishad को चुनावी मैदान में उतारा है और भारतीय जनता पार्टी को घेरने का काम किया है, क्योंकि gorakhpur loksabha seat पर निषाद समाज का वोट अधिक है और kajal nishad निषाद समाज से आती हैं, तो कहीं ना कहीं वो निषाद समाज में बहुत मजबूत पकड़ रखती हैं। दूसरी वजह यह भी है कि भाजपा ने 2019 के लोकसभा चुनाव में अभिनेता के रूप में रवि किशन को उतारा था, तो उनको ग्लैमर का फायदा भी हुआ था, यानी कि अभिनेताओं को ग्लैमर्स का फायदा होता है, उनको लोग जानते हैं, इस वजह से भी लोग उन्हें वोट देते हैं। तो वहीं समाजवादी पार्टी ने भी अब अभिनेत्री kajal nishad को चुनावी मैदान में उतार दिया है। उनका भी अलग ग्लैमर है, वो भी भोजपुरी अभिनेत्री हैं। इसी को लेकर अब जंग छिड़ गई है। gorakhpur की सीट पर कांटे की टक्कर 2024 के चुनाव में देखने को मिल सकती है, क्योंकि kajal nishad भी एक अभिनेत्री हैं और निषाद समाज अगर kajal nishad के साथ जाता है तो कहीं ना कहीं ये सीट एक बार फिर भाजपा 2018 की तरह से इस बार भी डगमगाती दिखाई दे सकती है। लेकिन ये चुनाव है और चुनाव में संभावनाएं होती हैं, चुनाव में क्या हो जाए कुछ पता नहीं। लेकिन एक तरफ देखा जाए तो gorakhpur उत्तर प्रदेश सीएम यानी योगी आदित्यनाथ का गढ़ माना जाता है, इनका घर माना जाता रहा है। तो इस सीट पर समाजवादी पार्टी के प्रत्याशियों को भाजपा के प्रत्याशी को हराना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। लेकिन चुनाव में संभावनाएं और कुछ भी होना नामुमकिन है, क्योंकि चुनाव में कुछ भी हो सकता है। इसलिए दोस्तों, आपको क्या लगता है gorakhpur लोकसभा की सीट इस बार कौन जीत रहा है? हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं और ऐसे ही जानकारी जानने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल Kanha Ka Panna को सब्सक्राइब अवश्य करें। मिलते हैं फिर एक और नई वीडियो के साथ, जब तक के लिए धन्यवाद।